Hello friends, welcome back to your own YouTube channel. So guys, आज का टॉपिक ये है कि अंडे खाना pregnancy में सेफ़ है कि नहीं सेफ़ है। बहुत से क्वेश्चन इस पे बेस्ड है, ठीक है, बहुत से क्वेरीज हैं आप लोग के मन में कि क्या जैसे ही मैं कंसीव कर जाऊँ डे फर्स्ट से इसको मैं ले सकती हूँ कि नहीं ले सकती हूँ, और इसको मुझे कितने अमाउंट में लेना है। क्या अगर मैं बहुत ज़्यादा एग लूँ, जो बहुत लोग को बहुत पसंद होते हैं तो वो सुबह शाम डेली खाना चाहते हैं, तो इसके खाने से क्या मेरे बेबी पे कोई इफ़ेक्ट तो नहीं पड़ेगा, क्या इसके लेने से Abortion तो नहीं हो जाएगा, क्या ये गर्म होता है कि हमको pregnancy टाइम में नहीं लेना चाहिए। तो ये जितने भी आपके क्वेश्चन हैं गाइज़, इस video में मैं सारा कवर अप करूँगी। तो गाइज़ आज का टॉपिक यही है कि egg is safe in pregnancy और नॉट। तो चलिए गाइज़ आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं गाइज़ कि अंडे खाने से क्या होता है, इसके हेल्थ बेनिफिट्स क्या होते हैं। तो गाइज़ इसमें अच्छी मात्रा में प्रोटीन प्रेजेंट होता है, विटामिन्स प्रेजेंट होता है, विटामिन डी प्रेजेंट होता है, विटामिन ए होता है, कैल्शियम होता है, साथ में इसमें अच्छे अमाउंट में एमिनो एसिड्स पाए जाते हैं। तो गाइज़ एक एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा फूड है जिसमें nine essential amino acid present होता है, ठीक है। एमिनो एसिड लेने से गाइज़ आपकी स्किन अच्छी रहती है, आपके हेयर अच्छे रहते हैं, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। तो इसको हम लोग को डेली कंज्यूम करना चाहिए कि नहीं कंज्यूम करना चाहिए pregnancy टाइम में। बहुत सी मरीज़ के मन में ये रहता है कि ये खाने से गर्म रहती है, ये गर्म होता है। तो गाइस इसकी तासीर गर्म होती है, बट अगर आप इसको एक्सेस फॉर्म में लेंगे यानी चार पांच अंडे लेंगी तो ये आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, साथ में ये आपको एसिड भी बना सकता है। क्यों? क्योंकि गाइस जैसे ही आपकी pregnancy रुकती है ऑलरेडी आपके बॉडी में इतने हार्मोन्स रिलीज़ होने लगते हैं कि जिससे आपको एसिड फॉर्म होता है, ठीक है। तो हम लोग एक लिमिटेड अमाउंट में बताते हैं पेशेंट को कोई भी चीज़ लेने के लिए, ताकि उनको इंडाइजेशन एसिड की प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक। अब आपके मन में ये क्वेश्चन आएगा कि इतनी ढेर सारी चीज़ इसमें प्रेजेंट होती हैं तो हम लोग क्या डे फर्स्ट से इसको ले सकते हैं कि तो कि नहीं ले सकते हैं। तो गाइज़ आप इसको डे फर्स्ट से ले सकती हैं। कब ले सकती हैं गाइज़? आप इसको मॉर्निंग में आप बॉयल्ड एग के फॉर्म में ले सकती हैं, ठीक है। अगर आप हाफ फ्राई खा रही हैं तो भी आप इसको ले सकती हैं। बट गाइज़ इसमें आपको रॉ एग और अनपाश्चराइज्ड एग नहीं खाना है। क्यों? क्योंकि गाइज़ इससे आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस हो सकते हैं, जिससे आपके बेबी को इफेक्ट पड़ेगा। इसमें आपको सैल्मोनेला इन्फेक्शन हो सकता है, इसमें आपको लिस्टेरिया के इन्फेक्शन भी हो सकते हैं।
तो इसलिए हम लोग रॉ egg खाने के लिए मना करते हैं। आप अच्छे से उसको 15 टू 20 मिनट्स बॉयल कर लीजिए अंडे को। जो अंदर येलो वाला पार्ट होता है ना, वो अच्छे से कुक हो जाए तो फिर उसको आप खा सकती हैं। अगर आपको येलो पार्ट नहीं पसंद है तो सिर्फ आप वाइट पार्ट भी ले सकती हैं। वाइट पार्ट में बहुत प्रोटीन होता है जो कि आपके लिए और आपके बच्चे के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहता है, ठीक है। और अगर आप उसको हाफ फ्राई कर रही हैं तो हाफ फ्राई में भी गैस जो येलो वाला पार्ट रहता है उसको अच्छे से एकदम थोड़ा सा एक होता है ना रनी टाइप का egg होता है, मतलब ना बहुत पका होता है ना बहुत कच्चा होता है, तो उस टाइप में आपको नहीं लेना है। अच्छे से उसको पका के दोनों साइड से उसके बाद आप फ्राई फॉर्म में भी ले सकती हैं। गाइस आप इसको ग्रेवी के फॉर्म में भी ले सकती हैं। बहुत से लोग वेजिटेबल्स जब कुक करते हैं, ठीक है, ग्रेवी में, तो उसमें भी egg डाल के खाना पसंद करते हैं, तो इसको आप ले सकती हैं। egg की बिरयानी भी ले सकती हैं, तो इस फॉर्म में आप ले सकती हैं। बट गाइस जो हम लोग घर में होम मेड केक बनाते हैं, कुकीज़ बनाते हैं, तो उसमें रॉ egg प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो रॉ egg को जनरली आपको अवॉइड करना है। साथ में अगर आप मार्केट का मेयोनीज़ ले रही हैं या फिर कोई और भी फॉर्म में कुछ मार्केट का ले रही हैं जिसमें रॉ egg है, तो उसको आपको नहीं लेना है। तो गैस कोशिश करें कि egg बॉइल्ड egg खाएं और टू egg पर डे आप फर्स्ट डे ऑफ pregnancy से खा सकती हैं। इसमें कोई भी आपको घबराने की बात नहीं है और इससे बच्चे पे आपके कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा और ना ही इसमें egg खाने से अभी तक कोई abortion की हिस्ट्री है। तो गाइज़ आप खाइए, लिमिटेड अमाउंट में खाइए, बट अगर आपको egg खाने से कोई प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा एसिड फॉर्म हो रहा है, ठीक है, तो आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में अवॉइड करके सेकंड ट्राइमेस्टर से भी स्टार्ट कर सकती हैं। तो गाइज़ ये था आज का टॉपिक कि egg से आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, इसको खाने से आपको abortion होगा कि नहीं होगा। तो गाइज़ इस टॉपिक से रिलेटेड या फिर अदर टॉपिक से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर पूछिए।